नमस्कार, आप देख रहे हैं एन मिन्यूज, मैं हूँ आपके साथ संदीप्तिवारी कॉंग्रेस के वरिष्ट दिगजनेता और पूर्विकेंदरी मंतरी बूटा सिंग का 2 जनौरी को निधन हो गया बूटा सिंग 86 साल के थे अक्टूबर 2020 में उन्हें ब्रेन हेमरेज के बाद आयम समय भरती कराया गया था इसके बाद से ही उनकी तबियत लगातार खराब चल रही थी दिल्ली में उन्होंने अंतिम सांस ली बूटा सिंग राजिव गांधी सरकार में देश के ग्रह मंतरी रहे क्रसी मंतरी रहे राजिव गांधी के भरोसे मंद लोगों में सुमार बूटा सिंग आगे चल कर बिहार के राजिपाल और राश्ट्री अनसूसित जाति कमिशन के चेर्मैन भी बने उनके निधन पर PM मोधी ने टूइट करके दुख जताया है PM मोधी ने लिखा स्री बूटा सिंग अनुभवी प्रसासक थे गरीबों और पिछणों की आवास थे उनके निधन से दुखी हूँ उनके परिवार और समर्थकों के साथ मेरी संबेदनाएं राहूल गांधी ने भी टूइट कर लिखा सरदार बूटा सिंग के देहान से देश ने एक सच्चा जन सेवक और निष्ठावन नेता खो दिया है उन्होंने अपना पूरा जीवन देश की सेवा और जनता की भलाई के लिए समर्फित कर दिया जिसके लिए उन्हें सदेव याद रखा जाएगा इस मुश्किल समय में उनके परिवार वालों को मेरी संबेदनाएं आपको बूटा सिंग की राजनीतिक सफर के बारें बताते हैं बूटा सिंग ने अपनी राजनीतिक पारी अकाली दल के साथ सुरू की थी 1960 में कॉंगरेस से जुडे जब जवाहरलाल नहरू प्रधान मंतरी थे 1962 में पहली बारों सांसद बने लोग सभा पहुँचे यहां से बूटा सिंग का एक और दोर सुरू हुआ बूटा सिंग आठ बार सांसद रहे केंदरी मंतरी भी रहे राश्री राजनीत में सक्री रहने के अलावा उन्होंने अपनी पहँचान पंजाब के बड़े दलित नेता के रूप में बनाई 1978 से 80 तक कॉंगरेस के महसच्यू रहे सक्री राजनीत के दोर पूरा होने के बाद वे 2004 से 2006 तक बिहार के राजिपाल रहे भारती राजनीत के बड़े नाम बूटा सिंग अब नहीं रहे लेकिन उनके जिक्र के साथ राजनीतिक पंडितों को वो दोर हमेशा याद आएगा जब पत्रकारों के सामने हस्ते हुए ततकालीन प्रधानमत्री राजिव गांधी कहा करते थे बूटा सिंग जी अब अपनी करपाण अंदर रखी यह सुनकर क्या विरोधी क्या पाटी वाले सब रहत की सांस लेते थे क्योंकि वो बूटा सिंग का दवर था राजिव को सरकारे गिरानी हो या मुक्हि मंतरी बदलने हूं, सब बूटा सिंग ही करते थे सियासी पंडित कहते थे सियासी पंडित कहते थे एक और कटा बूटा सिंग की कृपार से NB News की ओर से बूटा सिंग को सद्धांजली